नमस्कार, मैं अमित श्री अरविंदो सोसाइटी की ओर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम शिक्षा में शून्य निवेश नवाचार अर्थात ZIIEI कार्यक्रम के द्वारा संकलित किए गए एक रोचक नवाचार शब्द सागर के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। इसके लिए हमने उत्तर प्रदेश बोर्ड के कक्षा चार के हिंदी विषय के पाठ क्रमांक 16 बच्चों का पूछताछ केंद्र लिया है। यह पाठ बच्चों का पूछताछ केंद्र के माध्यम से संज्ञा, विशेषण, क्रिया, शब्दावली आदि की जानकारी बच्चों को आसानी से दी जा सकती है। तो चलिए हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम इस नवाचार शब्द सागर का उपयोग यह पाठ समझने के लिए करते हैं। इस नवाचार शब्द सागर में विद्यार्थी अपने सहपाठियों के साथ मिलके न केवल अपनी शब्दावली बढ़ाते हैं बल्कि भाषाई कौशल का भी विकास करते हैं और इस सीखने की प्रक्रिया में वे व्यस्त रहते हैं, मस्त रहते हैं और एंजॉय करते हैं। और यही इस नवाचार की मुख्य नवीनता या विशेषता होती है। इस नवाचार के कारण न केवल विद्यार्थी पाठ की विषय वस्तु से रूबरू होते हैं बल्कि बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए, बच्चों के होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए जो भी गुणों की आवश्यकता होती है, जैसे शिष्टाचार, अनुशासन, धैर्य, विनम्रता, परस्पर सहयोग, आत्मविश्वास, ये सारे गुण बच्चों में धीरे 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 इस नवाचार के कारण विकसित होने लगते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम इस नवाचार का क्रियान्वयन अपनी कक्षा में कर सकते हैं। इस नवाचार का क्रियान्वयन एज अ रिवीजन या पुनरावृत्ति के रूप में होता है, इसलिए शिक्षक पहले से सुनिश्चित करके रखते हैं कि इस पाठ का निर्माण, व्याख्या और समझाइश कक्षा में पहले ही कंप्लीट हो चुकी हो। जब इस नवाचार का क्रियान्वयन कक्षा में किया जाना होता है, शिक्षक एक डिब्बे के साथ कक्षा में प्रवेश करते हैं और सारे विद्यार्थियों से बोलते हैं कि आपने जो भी पाठ पढ़ा है, समझा है, उसके आधार पर जो भी आपको महत्वपूर्ण शब्द लगते हैं, अच्छे शब्द लगते हैं, वो शब्द एक पर्ची में बना लिख लीजिए और वो पर्ची इस डिब्बे में डाल दीजिए और दूसरे दिन वो शब्द की आप तैयारी करके आइएगा, पढ़ के आइएगा, समझ के आइएगा। सभी विद्यार्थी एक शब्द की पाठ से जुड़े हुए एक शब्द की पर्ची बनाते हैं और डिब्बे में डाल देते हैं। दूसरे दिन शिक्षक पुनः उस डिब्बे के साथ कक्षा में प्रवेश करते हैं और बोलते हैं कि आज हम एक खेल खेलने जा रहे हैं, इस खेल के लिए क्यों ना हम इस डिब्बे को सजा लें, रंगीन बना लें। फिर सभी विद्यार्थी मिलके, शिक्षक मिलके उस डिब्बे को सजा लेते हैं, रंगीन बना लेते हैं। उसके बाद शिक्षक बोलते हैं क्यों ना इसका कुछ एक नाम दे दिया जाए डिब्बे का, तो डिब्बे का एक नाम दे दिया जाता है शब्द सागर। एक विद्यार्थी को बुला के जिसकी हैंडराइटिंग अच्छी होती है, डिब्बे के ऊपर शब्द सागर लिखवा दिया जाता है।
फिर उसके बाद शिक्षक खेल के नियम बतलाते हुए कहते हैं कि एक एक विद्यार्थी आएगा, डिब्बे में से एक पर्ची निकालेगा, उसमें एक शब्द लिखा रहेगा। वो पर्ची अब उस बच्चे को दे दी जाएगी जिसने वो शब्द लिख के उस डिब्बे में डाला था। वो बच्चा कक्षा के सामने आएगा, सभी के सामने आएगा, वो शब्द पढ़ेगा और उसके बारे में एक वाक्य बनाएगा या अर्थ बताएगा या विशेषता बतलाएगा। उदाहरण के तौर पे यदि एक बच्चा आता है, मान लीजिए जय है, वो आता है, डिब्बे में से एक पर्ची निकालता है, अब उसमें दुकान लिखा रहता है। अब वो दुकान की पर्ची राम ने डाली होती है तो वो पर्ची राम को दे दी जाती है। राम आता है कक्षा में सबके सामने, पर्ची में पढ़ता है दुकान और बोलता है मेरे घर के आसपास एक छोटी सी, मेरे घर के पास एक छोटी सी दुकान है। ये एक्टिविटी सभी विद्यार्थी करते हैं और आ आके एक शब्द के ऊपर एक वाक्य बोलते जाते हैं, तो उससे शब्द का अर्थ भी बच्चों को समझ में आ जाता है, सभी पाठ से जुड़े जितने भी महत्वपूर्ण शब्द हैं उनका अर्थ भी समझ में आ जाता है और वाक्य कैसे बनाते हैं वो भी समझ में आ जाता है। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है बच्चों का इससे। हमें उम्मीद है कि नवाचार का क्रियान्वयन आपको भी बहुत पसंद आया होगा और उसे क्रियान्वयन आप अपने विद्यालय में जरूर करेंगे। हमें पूर्ण विश्वास है कि इसके बहुत अच्छे सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे और आपके स्कूल की लर्निंग आउटकम में जरूर वृद्धि होगी। आप यदि वीडियो फेसबुक के माध्यम से देख रहे हैं तो प्लीज़ ZIIEI का फेसबुक पेज जरूर लाइक कीजिए। अभी तक यदि आपने ZIIEI का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन पे Innovative Pathshaala मोबाइल ऐप का लिंक मौजूद है, जिसे आप डाउनलोड करके इसी प्रकार के रोचक, मनोरंजक और ज्ञानवर्धक नवाचार प्राप्त कर सकते हैं और अपने स्कूल का लर्निंग आउटकम बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।